मदस्जी के मौके पर नीशा जोशी योग अकादमी इंदोर ने आस्था व्रद्धिजन सेवा आश्रम परदेशी पुरा में निशुल को योग कार्शाला और स्वासिश्वीर का आयोजन किया इस मौके पर महिला नोग रिवारन में योगी चिकिस्टा के भूमी का विशे पर प्रकाश डाला गया ताकि योग के जरीए निरोग रेकर महिलाएं भी स्वस्ते जीवन जी सके देखिए इसी पर हमारी खास खबर आस्ता व्रद्यजन सेवा आश्रम में आयोजीत कारिकरम में सबसे पहले महिला व्रद्यजनों को फूल देकर उनका सम्मान किया गया जिसके बाद केक काटकर मातर दिवस की शुपकामनाय भी दी गई बाद में योग के जरीए निरोग रहने की सीख भी दी गई है इस मौके पर निशा जोशी योग अकादमी की संचालक निशा जोशी ने कहा है कि बड़ी ही विडमना है कि बच्चों के होते वे भी माता पिता को वृद्धाशन में आकर रहना पड़ता है योग चिकिस्तक निशा जोशी मिशन कौनते के जरीए योग शिक्षकों को प्रसिक्षन भी दे रही है जिनको उनके स्टुडेंट्स मा के रूप में पकारते हैं वहीं उनके स्टुडेंट्स ने उन्हें मदस्ड़े की शुबकामना भी दी है जब हम नएने आये थे मिशन कौनते में बैच वन में थी मैं तब भूत बारिश वगरा रहती थी हर महीने और हम उसमें आते थे और मा को तब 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 वी कहा था कि डॉक्टर ने की रेस्ट की जरवत है लेकिन फिर भी हम आते थे और ना गुरूमा घुरूमा जो है प्यार वो ऐसे आती है अंदर से आती है हमारे हरदर से आती है कोई किसको सीखा कर मा नहीं कहलवा सकता तो इस तरह से नीशा जोशी योग अकादमी के जरिये योग प्रशिक्शन देने के साथ बच्चों में सामाजिक डायत्वों को भी जगाया जाता रहा है ब्यू